इसराइल ने 8 अक्तूबर 2023 को जिस तेजी से हमास के कबजे वाले गाजा पर हमला बोला था अब वो जोश ठंडा पड़ता दिखाई दे रहा है गाजा में जैसे जैसे इसराइली बलो ने अपने हमले तेज किये वैसे वैसे हमास के सहयोगी और फिलिस्तीनी समर्थक इसराइल पर हमलावर है इसराइल और हमास के कबजे वाले गाजा में जंगी हालाद बदस्तूर जारी है इसराइल हमास युद्ध की आग अब पूरे मिडलीस्ट में भड़क चुकी है युद्ध हर बीते दिन के साथ और गहराता जा रहा है पुराने इलाकों पर फिर जंग शुरू होने से हर कम्प मचा हुआ है इस बीज दावा किया जा रहा है कि फिलिस्तीनी प्रतिरोधि गुट गाजा के उत्तर में जबालिया और दक्षिन में रफा शहर में कई मोर्चों पर इसराइली सेनाओं से उलज रहे हैं फिलिस्तीनी लड़ा के सक्रिय रूप से इसराइली सेनी को और उनके वहनों का पीछा कर रहे हैं कई प्रकार के हत्यारों का इस्तेमाल कर इसराइली बलो पर कहर बर पा रहे हैं उत्री गाजा में जबालिय शरणार्थी शिविर के पूर्व में हमास की मिलिटरी विंग, अलकासिम ब्रिगेड कबजे वाली ताकतों के साथ अलकासिम ब्रिगेड इसराइली सेना के साथ भयंकर तक्राव में लगी है इसी तरह मुझाहिदीन ब्रिगेट भी कई प्रकार के खतरनाक हत्यारों का इस्तिमाल करते हुए इसराइली सेना के साथ भी शन टक्राव से जूज रही है अलमयादीन के रिपोर्ट के मताबिक हमास जबालिय शिविर में इसराइली सेना के साथ भायंग का टक्राव में लगा हुआ है पूरवी राफा को लेकर प्रतिरोधी समू जोर्ड स्ट्रीट के पूर में आईडिय अफ का सामना करते हुए इलाके में इसराइली घुसपैट का मुकाबला कर रहा है अलकासिम ने खुलासा किया कि गाजा के दक्षिन में राफा शेहर में जोर्ड स्ट्रीट के पूर में दो अल्यासीन 105 गोलों के साथ एक इसराइली सेने वाहन और एक मेरकावा टैंक को सफलता पूरवक निशाना बनाया गया इसलामिक जिहाद की मिलिटरी विंग अलकुस ब्रिगेड की मदद से अलकासिम लड़ाकों ने भारी कैलिबर मोटर गोलों का इस्तिमाल कर राफा क्रॉसिंग के भीतर इसराइली बलों को सफलता पूरवक निशाना बनाने का दावा किया है बताय जा रहा है कि इसराइली सेना ने गाजा में हमास के लड़ाकों के खिलाफ लड़ाई तेज कर दी है राफा के साथ साथ युद के दोरान लगबग तबाह हो चुके उत्तर के कुछ हिस्सों में भी कारवाई दोबारा शुरू की गई है इस दोरान जबालिया पर आकरमन के दोरान भीशन छड़पे हुई जबालिया में इसराइली सेना ने हवाई हमलों के बाद टैंक और बखतर बंद गाड़िया भेजी है